प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा 9 सामाजिक विज्ञान, इसमें है भूगोल और भूगोल में है अध्याय एक समकालीन भारत एक। इसके प्रश्नोत्तर है अध्याय एक के भारत आकार और स्थिति। पहला है निम्नलिखित चार उत्तरों में से उपयुक्त उत्तर चुनिए। पहला है कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? राजस्थान, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा। तो इनमें से हमको बताना है कि कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है। तो ये है उड़ीसा, इसका सही उत्तर है। और इस समय आप ये वीडियो देख रहे हैं YouTube channel Lalit Lonaria पर। पहले प्रश्न का दूसरा भाग, भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? क है सत्तानवे डिग्री पैंतीस पच्चीस मिनट पूर्व, सतहत्तर डिग्री छः मिनट पूर्व, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व और बयासी डिग्री बत्तीस मिनट पूर्व। तो इसमें बताना है भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है। इसका सही उत्तर है क सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व। पहले प्रश्न का तीसरा भाग, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएं किस देश को छूती है? चीन, भूटान, नेपाल, म्यांमार। तो इसका सही उत्तर है ग नेपाल। पहले प्रश्न का चौथा भाग, ग्रीष्मावकाश में आप यदि कवरत्ती जाना चाहते हैं तो किस केंद्र शासित क्षेत्र में जाएंगे? पुडुचेरी, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार, दीव और दमन। ये चार केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो यहाँ पर जाएगा किस केंद्र शासित प्रदेश में? इसका सही उत्तर है लक्षद्वीप। प्रश्न नंबर एक का पांचवा भाग, मेरे मित्र एक ऐसे देश के निवासी हैं जिस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती है। आप बताइए वह कौन सा देश है? भूटान, ताजिकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल। इसका सही उत्तर है ख ताजिकिस्तान। प्रश्न नंबर दो, निम्न प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला है अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह के नाम बताइए। और इसी का भाग है दक्षिण में कौन-कौन से द्वीपीय देश हमारे पड़ोसी देश हैं। तो इनके उत्तर देखें। तो पहला प्रश्न है हमारे पास, अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह के नाम बताइए। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में है तथा लक्षद्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित है।
दूसरा है, दक्षिण में कौन कौन से द्वीपीय देश हमारे पड़ोसी हैं? तो ये पड़ोसी देश द्वीपीय देश हैं श्रीलंका और मालदीव। प्रश्न नंबर दो का दूसरा भाग, उन देशों के नाम बताइए जो क्षेत्रफल में भारत से बड़े हैं। तो यहाँ पर देखें तो भारत से बड़े जो देश हैं क्षेत्रफल में वो है छः। पहला है रूस, जिसका क्षेत्रफल है एक सौ इकहत्तर लाख, मतलब एक करोड़ इकहत्तर लाख वर्ग किलोमीटर। नंबर दो पे आता है कनाडा, निन्यानवे दशमलव आठ चार लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। नंबर तीन पे है अमेरिका, अट्ठानवे दशमलव दो छः लाख वर्ग किलोमीटर। नंबर चार पे आता है चीन, पिचानवे दशमलव नौ छः लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। नंबर पाँच पे आता है ब्राजील, पिचासी दशमलव एक चार लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। और नंबर छः पे है ऑस्ट्रेलिया, सतहत्तर दशमलव चार एक लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। और उसके बाद नंबर आता है सातवें पे भारत का, बत्तीस दशमलव आठ सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल। तो भारत से बड़े कितने हैं? छह देश हैं और उनके क्षेत्रफल भी दिए हैं। ये क्रम से है, ज़्यादा से कम की ओर। सातवें नंबर पे भारत का आता है नंबर। प्रश्न नंबर दो का दूसरा तीसरा भाग, हमारे उत्तर पश्चिमी, उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी पड़ोसी देशों के नाम बताइए। इनके उत्तर देखें तो उत्तर पश्चिम में है अफगानिस्तान और पाकिस्तान, उत्तर में है चीन, भूटान और नेपाल, उत्तर पूर्वी पड़ोसी देश का नाम है बांग्लादेश और म्यांमार। तो यहाँ पर उत्तर पश्चिमी अफगानिस्तान और पाकिस्तान, उत्तर पूर्वी उत्तर में चीन, भूटान और नेपाल, और उत्तर पूर्वी में बांग्लादेश और म्यांमार। प्रश्न नंबर दो का चौथा भाग, भारत में किन किन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है उनके नाम बताइए। तो ये भारत में कर्क रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है। पहला राज्य है गुजरात, दूसरा है राजस्थान, तीसरा है मध्य प्रदेश, चौथा है छत्तीसगढ़, पांचवा है झारखंड, छठा है पश्चिम बंगाल, सातवां है त्रिपुरा और आठवां है मिजोरम। एक बार से फिर से इनको देखो, राज्य कौन कौन से हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। अब इनको हम नक्शे पर देखते हैं। देखो ये ये है कर्क रेखा और कहाँ कहाँ से गुजर रही देखो, ये भारत का नक्शा है। पहला है गुजरात, फिर उसके बाद में ये राजस्थान का ये छोटा से भाग से गुजरती है, गुजरात, राजस्थान, फिर ये मध्य प्रदेश है, फिर आ गया ये छत्तीसगढ़, उसके बाद में आ गया ये झारखंड, झारखंड के बाद में आ गया ये पश्चिम बंगाल, उसके बाद में ये त्रिपुरा और उसके बाद में आ गया ये मिजोरम।
एक बार फिर से देख लें। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। नंबर तीन, सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग में गुजरात के पश्चिम भाग की अपेक्षा दो घंटे पहले क्यों होता है, जबकि दोनों राज्यों में घड़ी एक ही समय दर्शाती है? स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर इसका स्पष्टीकरण है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग एवं गुजरात के पश्चिमी भाग में 30 डिग्री देशांतर का अंतर है। प्रत्येक एक डिग्री देशांतर के बीच चार मिनट के समय का अंतर होता है। देखो, एक डिग्री देशांतर मतलब दो देशांतर रेखाएँ हैं, उनके बीच में जो है एक डिग्री है माप, तो उसमें सूर्य को एक देशांतर से दूसरी देशांतर जाने में कितना समय लगता है? चार मिनट का। तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग और गुजरात के पश्चिमी भाग में कितना का अंतर है? तीस डिग्री देशांतर का। तो तीस डिग्री तीस में चार का भाग गुणा कर देते हैं। एक डिग्री देशांतर के बीच में चार मिनट का समय, तो तीस में ज़्यादा का तीस गुणी चार, तो ये हो जाएगा एक सौ बीस, चार तिरी बारह, एक सौ बीस मिनट। अब एक साठ मिनट में एक घंटा, तो एक सौ बीस में कितने हो जाएंगे? साठ दूनो एक सौ बीस, मतलब दो घंटे हैं। तो यहाँ अंतर किस लिए आ रहा है? दो घंटे का अंतर आ रहा है। एक बार फिर से, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग एवं गुजरात के पश्चिमी भाग में तीस डिग्री देशांतर का अंतर है। प्रत्येक एक डिग्री देशांतर के बीच चार मिनट के समय का अंतर होता है, इसलिए अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग एवं गुजरात के पश्चिमी भाग में दो घंटे का अंतर आ जाता है। ऐसा भारत के मानक समय के कारण होता है। तो हमने ये देख लिया कि क्यों अंतर आता है दो घंटे का। अब अगला प्रश्न देखते हैं, सवाल नंबर चार। प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नंबर चार है, हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति से इसे किस प्रकार लाभ प्राप्त हुआ? हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति से इसे किस प्रकार लाभ प्राप्त हुआ? तो इसका उत्तर है, भारत को इस स्थिति का प्राचीन काल से ही लाभ मिलता रहा है। इस स्थिति के कारण भारत के जलमार्ग द्वारा पूर्वी अफ्रीका, पश्चिमी एशिया, दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया और पूर्वी एशिया के देशों में पहुंचा जा सकता है और इसी कारण इन देशों से भारत के सांस्कृतिक एवं व्यापारिक संबंध स्थापित हो सके हैं। देश से लगे होने के कारण ही महासागर का नाम हिंदुस्तान के नाम पर हिंद महासागर पड़ा।
तो यहाँ पर क्या है, प्रश्न ये है कि हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति से इसे किस प्रकार लाभ प्राप्त हुआ? तो किस प्रकार लाभ प्राप्त हुआ कि भारत का जलमार्ग के द्वारा अन्य देशों से पे पहुंचा जा सका। वो देश कौन से हैं? पूर्वी अफ्रीका है, पश्चिमी एशिया है, दक्षिण एशिया है, दक्षिण पूर्वी एशिया है, पूर्वी एशिया है। ये इन तक पहुंचा जा सका और इसके कारण भारत के सांस्कृतिक एवं व्यापारिक संबंध स्थापित हो सके। और महासागर जो है उसका नाम जो है हिंदुस्तान के करीब होने के कारण, मतलब भारत के करीब होने के कारण उसका नाम क्या रहा? हिंदुस्तान के नाम पे हिंद महासागर पड़ा। तो आपने देखा ये YouTube चैनल Lalit Lonaria पर कक्षा 9 सामाजिक विज्ञान में भूगोल भाग है, उसमें समकालीन भारत, भूगोल का नाम है समकालीन भारत 1, उसका है अध्याय 1, और नाम है उसका भारत आकार और स्थिति, और उसके हमने प्रश्नोत्तर देखे। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और नौवीं सामाजिक विज्ञान के सभी भूगोल, राजनीति, अर्थशास्त्र और जो भी चार भाग हैं उनके सभी अध्यायों के प्रश्न के प्रश्नोत्तर के वीडियो मैं अपलोड करूंगा। तो इस वीडियो को देखते रहना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि जब भी कोई वीडियो डले तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।